सुझाइज वल्कम बैक टू आवर चिनल डाइनमिक टेक्नो गईज अब रेडिमी पोन उच करते हैं तो दोस्तो आपने रेडिमी पोन पर एक प्रोब्लेम जरूर फैस करने के लिए पड़ता है क्या होता है दोस्तो आपका रेडिमी पोन होता है वो आटोमेटिक पावर आपको देखने के लिए पड़ता है ऐसा कुछ आखित कर यह प्रोब्लेम अपना मॉबाइल पर आपको क्यों दिखाई देता है इसका रिजन क्या है और इसका सलूशन क्या है दोस्तो आज की सब्रों पर हम डिसकसन करने वाले है तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले द आतको रेगमेंड करूंगा जब अपना मॉबाइल बोहत ज्यादा हीट हो जाता है तभी दोस्ता को छोट दिना है कोल डान होने में अपना मॉबाइल को और जो तीसरा नत्वर जिल जन हो सकते है दोस्तों आपका मॉबाइल का बैटरी अगर डेमेंज होई तो दोस्तों 101 क पर्मनक्राइन को चाहंगा करने के बाद मसंठ में लिए इंपोटे परना मबाइल अपना मॉबाइल पर इतर्ष प्राइब वेंब होगा वो शॉट आउट हो जाएगा तो चलिए दोस्तों बीना किस टाइम उच्ट के विडियो को स्टार्ट करते हैं सबसे पहले दोस्तों को देखने के लिए मिलेगा मैं स्क्रेइन पर आ चुका हूं पहले दोस्तों अपना मोबाइल को पावार आप कर लेना है तो आपको दिखा देता हूं दोस्तों आपको पावर बटन और आपको साथ में प्रेप्रेस करके रखना है वह यहाँ पर आपका मोबाईल होता है बो रिकॉबरी मोड में आ जाएगा रीकॉबरी मोड में आने लेखने के लिए कई सब्सक्राइब, सेने थाउब, सब्सक्राइब, सब्सक्राइबॉसại लोगा सस्फिक्राइब, और सब्सक्राइब, त misin 2id1 मोँसस्थ तो आपको इनसी सब्सक्राइब, जुबी आपको nordpaines satis. क्या होता है, दुबी आपका losing accents, Shepp哪裡 है वो डिसेबल हो जाएगा चलिए मैं उनलोग करता हूं दोस्तों आपको देखने के लिए मेरेगा जो भी एप्लिकेसन आप यहां पर इंस्टल किये होते हैं दोस्तों वार्टसप बगरा जो भी फैस्बूक है वो सारे डिसेबल हो जागा देन करना है अपना मोबाइल को य जो सेब मोड होता है वो डिसेबल हो जाएगा चलिए डेक्ष्ट मेथल पर क्या करना आपको बताता हूं ने दो नोमर मेथल पर दोस्तों आपना मोबाइल में कोई भी ऐसे थाड़पाटी एप्लिकेसन आपना मोबाइल पर इंस्टल करके रखें तब इसको पहले आपको आपको आपको प्रोब्लेम हो जाए यह दोन नोमर मेथल पर क्या करना है आपको बताता हूं तीसरे नंवर मेथल में दोस्तों आपको फिर से एगन आपना मोबाइल को पावर आप कर लेना है पावर अप करने के बाद दोस्तों आपको देखने के लिए मिलेगा जब अपना mobile completely power up हो जाएगा देन फिर से अपना mobile को power on करना है चलिए मैं आपको दिखा देता हूं दोस्तों पावर अंग करने के बाद दोस्तों जब अपना MI logo जब दिखाई दे तभी दोस्तों आपना mobile का power button and volume up button आपको एकी साथ में प्रेस करना है चलिए आपको करके activity दिखा देता हूं दोस्तों आपना mobile का power button and volume up button आपको एकी साथ में प्रेस करना है देन दोस्तों continuously प्रेस करने के बास दूस्तों लोगों होता है दोस्तों हो जाएगा देखने बात धो एक बार वाइबीरियेट होगा अपना मुबाइल पावर बटन को कि छोड़ द Santa मोंब भॉट मोइल होता है वो recovery मोड में आजएगा और अने के बात यहां पर पूर्स करना है यानिकि अब करना है force reboot में अब क्या फाइदा मिलेगा दोस्तको चले बताता हूं इसको पहले कर लेता हूं पावर बटन पर क्लिक करता हूं यहां पे रीबूट टो सिस्टम नाउब पर क्लिक करता हूं इसको अपना मोबाइल को यूज करना है यूज दोट सकता है दोस्तो आपका जो problem होता है वो. शूट-आई होजाए. इससे भी अपना mobile का problem को सव्त्नोंório. 카ट नमर म्यथल्ग पर पर चले के में क्लिक करना है तो किने का मतला है थे किनेका पर दूस्तों website नहीं की बज़ेसे भी ये problem आपको करने के बाद आपको करने के सजबार पर बने के बाद भ Desde उफशन आपको क्लिक करने के लिए अपको देखें लिए आपको क्लिक करने नहया है। कि अध colis आपको ॉब कर लेना है और करने के बाद दोस्तों आपको नीचे पर पर चले करना है तो चले में कर लेता हूं करने के बाद आपको यहां पर देखने के लिए करने के बाद जो भी आपको पहली क्लियर करना है तो यहां पर में क्लिक करता हूं दोस्तों आपको देखने के लिए मिलेगा इसमें करने के बाद दोस्तों आपको सब्सक्राइब करना है दोस्तों तभी जाके आपना मोबाइल स्मोटनेस आएगा और स्पीड भी आ जाएगा आपना मोबाइल पर ठीक है यहां पर security scan पर क्लिक करना है दोस्त आपको देखने के लिए मिलगा agree आपको कर ले ना है security scan में दोस्त आपको यह फाइदा मिलेगा जो भी आपका payment environment है और जो भी आपका virus स्थाइब करने के बाद दोस्तों देखने के लिए करने के बाद दोस्तों नीचे और मिनिट का अफ़सान रिक कर लेना है चेले में इसमें क्लिक कर लेता हूं यहां पर बेक चलिया है देन आपको देखनी के लिए मिलेगा। यहां पर वियर्ट करते हुआ है, में smoothness आएगा speed up आएगा दोस्तों कोई भी problem आपको future में देखने के लिए नहीं मिलेगा तो चलिए next method पर क्या करना है दोस्तों सेटिंग पर चले आना है चलिए मैं सेटिंग पर चले जाता हूं दोस्तों सेटिंग पर चले आने के बाद दोस्तों यहां पर आपको find करना है additional देखने के लिए मिलेगा यहां पर additional setting पर क्लिक करना है दोस्तों एडिसनल सेटिंग पर क्लिक करके यहां पर फिर से में scroll down करता हूं देन दोस्ते आपको factory research पर आपको क्लिक करना है और दोस्तों अपना mobile में जो भी backup आप यहां पर नहीं लिए हैं जो भी photo वीडियो जो भी open patent password आपको दे देना है देने के बाद दोस्तों यहां पर आपना mobile को reset कर लेना है reset करके आपको setup कर लेना है जाना आपका mobile smoothness आ जाएगा कोई भी problem बगरा नहीं आएगा यह problem को ऐसे भी आप sort out कर सकता है तो इस वीडियो का जो last method है दोस्तों आपना mobile का battery को एक बार remove करके फ खोल सकता है और मैं आपको बताना चाहूंगा दोस्तों अगर आपका mobile लेया है warranty अभी तक खतम नहीं हो है तो दोस्तों आपको नहीं खोलना है back case को अधराइज जो आपका warranty होता है वो एकस्पार हो जाएगा वो आपको accept नहीं करेंगे ऐसे दोस्तों आपको step by step करना है अपना mobile पर यह problem sort out हो जाएगा और दोस्ता पार्टकान देखना चाहता है या फिर अपना Redmi phone को एक बार backup करके reset करना चाहते है जो भी data होता है जोस्तों उसको आप एक बार backup करके reset करना चाहते है कैसे करना है दोस्तों अगर आपको नहीं पता है तो dedicated video में पहले से बनाके र हुँण